ये हैं उम्जाली एक मादा चीता आफ्रिका के सबसे अनोखे शिकारी जीवों में से एक ये कुछ ढून रही है पर वो शिकार नहीं है आज उसे किसी और चीज की तलाश है एक सुरक्षित ठिकाने की इसके पास एक बेहत केमती चीज है उम्जाली तीन महीने से प्रेग्नेंट है और उसके बच्चे अब पैदा होने वाले हैं वो ऐसी जगे ढून रही हैं जहां पेट भरने के लिए शिकार की कमी नहीं हो लेकिन जहां शेरो और हाईनास का खत्रा भी नहीं हो उसे सही जगे ढूनने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा क्योंकि उम्जाली एक खास जगे पर रहती है ये है साउथ आफ्रिका का वाटरबर्ग बायोस्फियर रिजर्व जहां सूखे घने जंगल और घास के मैदान दोनों होते हैं साउथ आफ्रिका के लिंपोपो प्रॉविंस में मौजूद ये विशाल रिजर्व लगभग साड़े छे हजार स्क्वेर किलोमीटर के इलाके में पहला हुआ है ये एक सुरक्षत कुद्रती लाका है और यहां कई किस्म के जंगली जीवजन्तु रहते हैं आफ्रिका के सबसे शांदार जानवर यहां पर आजादी से रहते हैं चाहे दिन हो या रात अगले दिन की सिभा इस जंगली इलाके में कुछ नए जानवर दिखने लगे हैं उमजाली ने आखिरकार अपने बच्चों को जन्दे दिया है तीन नर और एक मादा चीता उमजाली यहां की उन गिनी चुनी मादाओं में से एक है जो कई बच्चों को पाल पोस कर बड़ा करने में कामियाब रही है तो इसे आप कह सकते हैं सूपर मॉम अब दुनिया भर के जंगलों में 5000 से भी कम चीता बचे हैं इसलिए इस प्रजाती का भविश्य ऐसी गिनी चुनी एक्स्पीरिंस्ट माओं पर निर्भर करता है उमजाली की सुरक्षा के लिए इसे GPS स्कॉलर पहनाया गया है ताकि उस पर नजर रखी जा सके इस बार के बच्चों में उसकी अकेली बेटी स्पेशल हो सकती है हर नई मादाचीता कल को सूपरमॉम बन सकती है इसका नाम है उसाना उसाना और उसके नवजाद भाईयों की आँखे बंद हैं इसलिए वो कहीं जा नहीं सकते तो जंगल में रहने में खत्रा भी है चीता की सिर्फ एक तिहाई बच्चे ही बड़ी उम्र तक पहुच पाते हैं उसाना की जिन्दगी भी थोड़ी मुश्किल हो सकती है किस्मत से उसकी गुरू बेहत काबिल है उसाना और उसके भाई हर तरह से अमजाली पर निर्भर हैं ये उन्हें दूद पिलाएगी, हिफाज़त करेगी और जीना भी सिखाएगी ये सूपरमॉम अगले सोलह महीनों तक उन्हें सब कुछ सिखाएगी बच्चे पैदा करने के तीन दिन बाद ही उमजाली को एक जरूरी काम करना है चार छोटे बच्चों की स्मेल वक्त के साथ और तेज हो जाती है उनकी स्मेल शिकारी जीवों के लिए एक आकरशक खुशबू है इसलिए उमजाली को उन्हें नए ठिकाने पर ले जाना होगा कुछ ही मिनटों में इसे अपने बच्चों के लिए एक सुरक्षिक जगे मिल जाती है ये घनी जाड़ी बच्चों को अच्छे से छिपा कर रखेगी ये जगे उनके पुराने ठिकाने से सिर्फ पंदरह मीटर दूर है लेकिन इसके बाद भी इतनी दूरी बच्चों की स्मेल कम करने के लिए काफी है सबसे पहले ये उसाना को नए घर पर लेकर जा रही है एक-एक करके उमजाली सभी बच्चों को वहाँ ले जाती है बच्चे पैदा करके ये अभी भी थोड़ी कमजोर है लेकिन इस हिम्मत और लगन की वज़े से ही ये एक सूपर मॉम बन पाई है फिलहाल बच्चे सुरक्षित हैं लेकिन इसका काम अभी खत्म नहीं हुआ है उमजाली के बच्चे सिर्फ अपनी मा का प्रोटीन से भरपूर दूद पीते हैं उसान और उसके भाईयों का पेट भरने लायक दूद बनाने के लिए उमजाली को दुगना खाना भी खाना होगा उसे शिकार करना होगा अब जब बच्चे नई ठिकाने पर सुरक्षित हैं तो वो सवैना में निकल पड़ती है उसका अपना इलाका डेड़ सो वर्क किलोमीटर के लाके में फैला हुआ है उसे वापस आने में कम से कम दो दिन तक लग सकते हैं और अगर उसे ढंका शिकार मिल भी जाए तब भी चीता शिकार करने में जाता से जादा दस में से चार बार काम्याब होते हैं आज इसकी किस्मत अच्छी है सूपर मौम अमजाली को जिसकी तलाश थी वो मिली गया विल्ड़ बीस्ट का जुन्ड ये नोकीले सींगो वाले तगड़े चानबर हैं तो अकेले एक बड़े विल्ड़ बीस्ट से लड़ना खतरनाक हो सकता है लेकिन इस जुन में छोटे बच्चे भी हैं इस शिकार के कान बहुत ही तेज होते हैं और इनके सूंगने की शक्ती भी बड़ी ही कमाल की होती है इसलिए उमजाली भेती हावा की उल्टी दिशा में बैटी है कुछ ही सेकिंज में वो पे चानबे किलोमीटर प्रति घंटे की रफतार पकड़ लेती हैं शिकार घबरा जाते हैं और हल्चल में गुमजाली को कामियावी मिल ही जाती है यहां दूसरी तरफ उसाना और उसके भाई बहन उनके नए सुरक्षत घर में चुप-चाप एक ही जगे पर बैठे हैं इस छोटी सी उम्र में वो बहुत कमजोर हैं और इसलिए मा जहां छोड़कर गई थी वहां से ये जरा भी नहीं हिलते और ऐसा करना जरूरी भी है लिमपोपो में कई खत्रे मौजूद हैं बेहद विशाल जानवरों से लेकर शांत शिकारियों तक ये जहरी लब पॉफएड़ा घात लगा कर शिकार करता है और इसी काम के लिए ये सही जगे ढून रहा है तो जब तक ये हिलेंगी नहीं तब तक इन्हें अपने नए रेप्टाइल पडोसी से कोई भी खत्रा नहीं होगा लेकिन उसाना को बहुत भूख लग रही है और वो अपनी मा को पुकारती है किस्मत से उसका इंतजार खत्म होता है अपनी भूख मिटा कर उमजाली घर वापस आ गई है शिकार करने की महनत के बाद अब ये बस आराम करना चाहती है वहीं दूसरी तरफ उसाना दूद पीने के लिए अपने भाईयों से धक्का मुके कर रही है एक महीने तक ये बच्चे सिर्फ दूद ही पीएंगे सबसे पहले उसाना पेट भर लेती है और फिर घूमने फिरने लगती है ये अभी से अपने दम पर कुछ करने की कोशिश कर रही है साथी चीजों पर चड़ना भी सीख रही है अब हर रोज धीरे धीरे उसकी आखे भी खुलती जा रही है लेकिन वो भी पूरी तरह से नहीं खुलेंगी जब तक वो पूरे दस दिन की नहीं हो जाती अभी उसे हर चीज छू कर पहचाननी होगी आज इनके घर से कुछी मीटर दूर से एक नया परिवार गुजर रहा है हाथियों का जुंड उमजाली की तरह ही ये मा भी अपनी बेटी को उसकी पिता की मदद के बिना अकेली ही पाल रही है लेकिन हाथियों की बात करें तो चीता के मुकाबले वो अपने बच्चों के साथ जिंदगी भर साथ रहते हैं दूसरी तरफ उसाना और उमजाली का साथ में रहने का वक्त पलक जपकते ही खत्म हो जाएगा छे हफते बीद गए हैं और उसाना और उसके भाई साइज में लगबग दुगने हो गए हैं उनकी माँ उमजाली फिर से शिकार करने के लिए गई है लेकिन इस बार ननहीं उसाना एक जगे पर नहीं बैट रही है उसके भाई एक दूसरे के साथ ही रहते हैं वो उसाना जितने जावाज नहीं है उसके भाई बड़े होकर आपस में एक जुंड बनाकर हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे लेकिन उसाना अपनी मा की तरह अकेली ही रहेगी वो मादा है इसलिए अपने दम पर रहना उसे पसंद आएगा वो तो अभी से ही अकेले घुमने फिरने निकल जाती है उसाना के भाई आपस में खेल खेल में लड़ने में बिजी है लेकिन उसाना नई चुनोदियां ढून रही है तो इस सूखे पेड़ पर प्राक्टिस करके वो उचे पेड़ों पर चड़ना सीख रही है लेकिन उसे अब यह मस्ती छोड़नी पड़ेगी क्यूंकि उसकी माँ उसे बुला रही है वो खाने के लिए देर से पहुची है उसके तीनों भाई आज पहली बार ताजा मीट का स्वाद चक रहे हैं उसाना भी तुरंद खाना खाने लगती है इन्हें जल्दी जल्दी खाना सीखना होगा चीता सभी बिक्याच में सबसे छोटे होते हैं इसलिए अक्सर जादा बड़े ताकतवर जानवर उनका शिकार छीन लेते हैं इस शेर कुमजाली की शिकार की बू आ गई है और ये अकेला नहीं है दोनों भाई इनके करीब आ रहे हैं चीता के बच्चों को सबसे जादा शेर ही मारते हैं उमजाली इन दोनों से लड़ महीं पाएगी उसे अपनी और बच्चों की जान बचाने के लिए भाग ना होगा जैसे ही मौका मिलता है वो अपने बच्चों को साथ लेकर भाग जाती है उसाना और उसके भाई अब महफूज हैं सूपर मौम उमजाली सही वक्त पर निकल आई ये उसकी शिकार की स्मिल की वज़े से आय थे लेकिन यहां आने का इनका एक और मकसद है ये यहां अपना खुद का परिवार बसाना चाते हैं ये बिग क्याट्स उसाना और उसके परिवार के लिए बहुत बड़ा खत्रा है और ये उनके बेहत करीब आ गए है उमजाली और उसके बच्चों को फिर से नई जगे ढूनी होगी छे हफ़ते की उम्र में ही उसाना और उसके भाई बंजारों जैसी जिन्देगी जीने लाइक बन गए हैं उसाना अपने पहले रुमान्चक सफर पर निकली है उमजाली रास्ता दिखा रही है क्योंकि ये रात में सफर करेंगे एक महीने बाद ये परिवार अपने पुराने ठिकाने से नौर्थ की तरफ कुछ किलूमीटर दूर रहने लगा है और फिलहाद इन्हें शेरों से खतरा नहीं है सूपर मौमम जाली की वज़े से उसाना और उसके तीनों भाई अब दस हफ़ते के हो गए हैं अब वो पहले से बड़े, तेज और ताकतवर हैं और उसाना आसपास की दुनिया में और दिल्चस्पी लेने लगी है आज वो अपनी नाक का इस्तमाल कर रही है चीता की सूंगने की शक्ती जबड़ दस्त होती है एक अडल्ट चीता शिकार को साथ किलोमीटर दूर से ही सूंग लेता है उसाना कई महीनों बाद शिकार करने लायक होगी लेकिन उसे एक दिल्चस्प चीज मिल गई है एक स्क्रब है जरा संभल कर ये हैर उसके मुकाबले कुछ ज़्यादा ही तेज है लेकिन हमारी उसाना हार नहीं मानेगी और उसने दूसरा शिकार ढूंड ही लिया इस हॉन्बिल ने उसे नहीं देखा लेकिन उसाना के करीब पहुचते ही अचानक एक आवाज होने की वज़े से ये पक्षी डर जाता है ये उमजाली की आवाज है जो उसाना को वापस बुला रही है उसाना तीन महीने की है और अपनी मा के साथ उसका रिष्टा अभी भी बहुत मजबूत है साफ सफाई से रिष्टा और भी मजबूत हो जाता है ये परिवार यहां पर साथ में वक्त विता रहा है और सूरज के डूपते ही उसाना और उसकी मा और उसके भाई आराम करने के लिए लेट जाते हैं सुबह होने तक यहां पर चीजे काफी बदल जाती है इलाके में घना कोहरा चा गया है उमजाली बच्चों के साथ धुन्द के बादलों से होकर कहीं पर जा रही है पर कोई तो है जो लापता हो गया है उसान अपने परिवार से अलग हो गई है वो अपनी मा को पुकार रही है लेकिन उसकी मा और भाई बहुत दूर है उसे संभल का रहना होगा क्योंकि अगर वो जादा आवास करेगी तो एक सोता हुआ दानव जाग सकता है वो दोनों खुंखार शेर पास में ही आराम कर रहे हैं ये बिग कैट्स आमत और पर दिन भर में दस किलो मीटर का सफर करते हैं और उनसे बचने के लिए उमजाली और उसके बच्चों को लगातार छिपते भागते रहना पड़ता है उसाना की तेज पुकार सुनकर वो गहरी नीन से उठ जाते हैं खुश किस्मती से ये शेर अभी भी चीता के बच्चों का शिकार करने के बजाए दूसरे जुन्ड का पीछा करने में जादा दिल्चस्पी ले रहे हैं लेकिन इनका मन बदल सकता है और उसाना अभी भी खोई हुई और अकेली है उसे अपनी मा को ढूनना होगा उमजाली उसाना को ढून रही है लेकिन उसे और तीन बच्चों का खयाल रखना है तो जादा इंतजार नहीं कर सकती वो उसाना को आवाज लगाती है इलाके में शेर हैं इसलिए ऐसा करना खतरनाक हो सकता है उसाना पुकारती रहती है आखिरकार उसकी मा उसकी अवाज सुन लेती है और उसे ढून लेती है लेकिन अभी खुशी मनाने का वक्त नहीं है वो शेर फिर से इनके करीब आ रहे है इसलिए उमजाली को फिर से इनने कहीं और ले जाना होगा तीन दिन गुजर गए हैं और ये चीता परिवार अब उन शेरों से पूरे दस किलो मीटर दूर निकल आया है लेकिन इस लाके में उन्हें दूसरे खत्रों का सामना करना है उमजाली को किसी की इबू आ रही है उनका नया घर एक और चीता के इलाके की बाहरी सरहत के पास में है ये उमजाली की ही बेटी है जो अब बड़ी हो गई है पर इसका मतलब ये नहीं कि इनमें अब करीबी रिष्टा है क्योंकि अब ये एक दूसरे के लिए कमपेटर्टर्ज है खुश किस्मती से उमजाली की इस बीटी के अभी अपने खुद के बच्चे नहीं है इसलिए वो अज़स्ट कर रही है वो जंगल के इस अलाके में एक नर की तलाश में है और इसलिए अकेली ही घुम रही है अगर उसाना बड़ी होने तक जिन्दा रही तो कल जाकर इसी तरह अकेली घुमेगी उमजाली से सब कुछ सीख कर उसाना की ये सौतैली बेहन अब बड़ी हो गई है और एक काम्याब शिकारी बन गई है अपनी मा की ही तरह इसने भी सब्र रफ्तार और घात लगाकर हमला करना सीख लिया है अपनी मा की तरह ही ये शिकार करने में माहिर है जो बहुत जरूरी है अगर उसे अपनी मा की तरह ही सूपर मॉम बनना है और सही सीख मिलेगी तो उसाना भी अपनी मा की तरह ही बनेगी पुमजाली अपनाए बच्चों को ट्रेनिंग दे रही है हमेशा की तरह उसाना फिर से कहीं पर अगेली निकल चली है वो अपने भाईयों के खेल कूद में शामिल नहीं होना चाहती उसके भाई आपस में खेल खेल में लड़कर मजे कर रहे हैं वो सिर्फ मजे नहीं कर रहे हैं इस खेल कूद के जरिये ही ये बच्चे धीरे-धीरे जादा ताखतवर और फुर्तीले बन जाएंगे लेकिन उसाना को उचाई पर चड़ना है और अपनी मा के साथ खेलना है उसाना लगभग तीन महीनों की हो गई है इसने अपनी मा की मदद से जिंदेगी के उस पड़ाओ को पार कर लिया है जब ये सबसे कमजूर थी इसका सफर अभी खत्म नहीं हुआ है लेकिन जावा वक्त नहीं बचा है उसाना अब तक्रीबन एक साल और ही अपनी मा के साथ रहेगी उसने सीख लिया है कि किस से बचना है और कब भागना है अब आने वाले वक्त में उसे अपने दम पर अपना खयाल रखना सीखना होगा तीन महीने गुजर गए हैं लेकिन वाटरबर्ग में सब कुछ पहले जैसा ही है शाकाहारी जीवों के विशाल जुन मैदानों में रहते हैं और स्क्यावंजर्स बचे कुछे मीट की तलाश में आसमान में चक्कर लगा रहे हैं लंबी घास के बीच एक बदकिस्मत आंटुलोप आज किसी का खाना बन गया है एक चीता ने इसका शिकार किया है ये उमजाली है इसका जीपियस कॉलर टूट गया है लेकिन कमाल की बात है कि ये सूपर मॉम, उसाना और उसके तीनों भाई अब भी एकदम सेहत मन्द है ये एक हैरत अंगेज बात है क्यूंकि 50% बच्चे 6 महीने की उम्रपार नहीं कर पाते हैं उसाना और उसके भाई आज की शिकार से पेट भर रहे हैं इस तरह धीर सारा अच्छा खाना खा कर ही ये बड़े और ताकतवर्वन पाएंगे अब ये बच्चे मा के साथ पहरा देने का काम बाट रहे हैं वो शिकार पर पहरा देते हुए बारी-बारी खा रहे हैं सिर्फ शेर ही चीता का शिकार चीनने की कोशिश नहीं करते बल्कि कई छोटे बड़े जीव उनके लिए मुसीबत बन सकते हैं ब्लाक बैक जैकल्स का एक जोड़ा करीब आ रहा है ये नर और मादा हर काम साथ मिलकर करते हैं लेकिन उमजाली से उलट ये जिन्देगी भर एक दूसरे के साथ रहे कर शिकार की तलाश में घूमते रहते हैं ये मौका परस्त स्कैवेंजर्ज चीता के एक तीहाई शिकार छीन लेते हैं लेकिन ये खुद भी शिकारी है एक अकेला जैकल एक एंटलोप को मार सकता है अगर जैकल्स को उसाना और उसके भाई अकेले मिल गए तो वो इनके लिए आसान शिकार होंगे फिलहाल वो बच्चों से एक दो किलो मीटर दूर है और बच्चे इस वक्ती सी और ही जगे पर जा रहे हैं इन बच्चों को नहीं पता है के मुसीबत इनका पीछा कर रही है लेकिन ये अपनी मौज मस्ती में ही बिजी है आज उसाना इनके साथ खेल रही है और खेल-खेल में कुछ कमाल की बाते सीख रही है जिन से शिकार और बचाव करने में मदद मिलेगी इस तरह ये भविशे की तयारी कर रहे हैं क्योंकि एक साल बाद इनकी मा इन्हें छोड़ देगी फिर ये कुछ वक्त साथ मिलकर शिकार करेंगे फिर उसाना उसके बाद अकेली रहने लगेगी एक नई सुभा हो गई है उमजाली कल रात काफी बिजी थी आज उसाना और उसके भाईयों को धेर सारा खाना मिलेगा लेकिन उन्हें कोई देख रहा है जैकल्स उनके करीब आ गए है और अब आगे बढ़ रहे हैं ये जोड़ा टीम की तरह काम करके इस परिवार को घेर लेता है एक उमजाली का ध्यान बटाता है और दूसरी थोड़ा सा खाना लेकर भाग जाती है लेकिन अभी भी इन जैकल्स का मन नहीं भरा है उसाना हरकत में आ जाती है और आगे बढ़ कर इन दोनों का सामना करती है ये उसका पहला बड़ा इम्तिहान है उमजाली सब कुछ बहुती ध्यान से देख रही है वो हमला कर रही है उसके बेटे शांत खड़े हैं लेकिन उसाना अपनी मा की मदद कर रही है कर रही है जैकल्स तो बचकर भाग गए लेकिन ये उसाना के लिए बहुत बड़ी जीत है वो बिलकुल अपनी मा जैसी ही बहादुर और ताकतवर बन रही है उसने दुश्मन का सामना करके अपनी चीज की हिफाज़त की उमजाली ने उसे बहुत अच्छे से सिखाया है आने वाले महीनों में उमजाली उसाना और उसके भाईयों को और स्ट्रिक्ट ट्रेनिंग देकर जंगल में अपने दम पर रहने के काबिल बनाएगी एक साल बाद जहां वाटर बर्ग में गर्मी का मौसम शुरू हो गया है आज तेज धूप के साथ टेंपरेचर बढ़ने लगा है और शाकाहारी जीव इस अलाके में आखरी बचे पानी के साधनों के पास जा रहे हैं ये मादा चीता पिछले कुछ हफतों से लगातार विल्ड बीस्ट के एक जुंड का पीछा कर रही है लेकिन ये उमजाली नहीं है ये है हमारी नन्नी उसाना ये अब लगभग एक अडल्ट बन गई है सूपर मॉम उमजाली की वज़े से उसाना और उसके तीनों भाई अभी भी जिन्दा है और अब वो बड़े हो गए है लेकिन अब वो वक्त आ गया है जब उमजाली अपने बच्चों को छोड़ कर जाईगी ये सूपर मॉम अब एक नए नर की तलाश करेगी और यही कहानी फिर से दुबारा शुरू होगी उसाना अपनी माग को जाते हुए देखती है अब उसे और उसके भाईयों को अकेले ही चुनोतियों का सामना करना है ना सिर्फ जिन्दा रहना है बलकि काम्याब शिकारी भी बनना है जैसे उनकी मा ने उने सिखाया था पिछले 18 महीनों में उसाना में बेहत हैरत अंगेज और जबरतस बदलाव आए है वो एक कमजोर बच्ची थी जिसकी आँखें नहीं खुल रही थी अब वो ताकत्वर शिकारी बन गई है जो खाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा कर लड़ सकती है जंगल में जानवरों को जल्दी बड़ा होना पड़ता है और उसे हमेशा समझदारी से काम लेना होगा लेकिन उन्जाली की मेहनत की वज़े से उसाना इस चुनोती के लिए तयार है अब उसाना अपने खुद के बच्चे पैदा कर सकती है और अपनी शानदार प्रजाती की आबादी और बढ़ा सकती है वो कुछ वक्त तक अपने भाईयों के साथ ही रहेगी लेकिन फिर जल्द ही वो इस जंगल में अकेली अपने दम पर जीने लगेगी जंगल में रहने वालों के लिए हर दिन नया इम्तिहान होता है क्योंकि ये है गिद्स ओफ दो वाईल्ड क्योंकि ये है